दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपके इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि फिशर, पाइल्स या fistula ये कैसे डेवलप होता है और इसमें होम्योपैथिक दवाएं कौन-कौन सी ज़्यादा यूज़फुल होती हैं और मैं होम्योपैथिक दवाओं का कैसे इस्तेमाल करता हूँ, या कह लीजिए कि मैं होम्योपैथिक दवाओं को कैसे फाइंड आउट करता हूँ। इसके साथ साथ में मैं एक चिकित्सा करता हूँ जिसको बोलते हैं नेचुरल थेरेपी। ये कैसे काम करती है आज हम इसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएँ ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों पाइल्स, फिशर या fistula, ये जो तीनों चीज़ें हैं यह लगभग एक ही जगह पे होती है, एनस के पास, ये तो आप सभी जानते हैं। जब भी पाइल्स की कंडीशन होती है तो वहाँ पे बार-बार कॉन्स्टिपेशन होने की वजह से जब हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेन करते हैं, प्रेशर लगाते हैं, तो वहाँ पे जितने भी वेन्स होती हैं उनके अंदर में एक सूजन सा होना शुरू हो जाता है, दबाव की वजह से वो फूल जाती हैं और बनते बनते ये कंडीशन एक दिन पाइल्स के रूप में हमारे सामने आती है, जिसमें इंटरनल पाइल्स और एक्सटर्नल पाइल्स दोनों तरह की पाइल्स होती है। इसके साथ साथ में जो फिशर की कंडीशन होती है, फिशर डेवलप कैसे होता है? फिशर डेवलप होता है जब भी हम स्टूल पास करते वक्त में आपने देखा होगा बड़ी बार कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, मतलब कब्जियत हो जाती है। तो कब्जियत होने के कारण में क्या होता है कि जब स्टूल हार्ड पास होता है या सूखी लैट्रिन होती है तो कभी-कभी वो पास होने के दौरान में एक दरार सा बन जाता है, क्रैक जाता है, मतलब फट जाता है वहाँ पे। ऐसे समझ लीजिए कि जब स्टूल पास होता है तो वहाँ पे या तो अंदर की तरफ या बाहर की साइड में कहीं पे अगर फट गया, घाव बन गया, क्रैक हो गया, तो वो होता है फिशर। अब जब भी उस जगह पे पानी पड़ता है या स्टूल पास होती है तो उस दौरान में वहाँ पे पानी पड़ने की वजह से या स्टूल पास होने की वजह से तकलीफ़ बहुत ज़्यादा होती है, दर्द बहुत ज़्यादा होता है, तो ये फिशर होता है। अब ये फिशर ही बाद में चल के कन्वर्ट हो जाता है कभी-कभी fistula के रूप में। कैसे होता है कि जब भी अंदर कोई घाव, अच्छा चूँकि ये ऐसी जगह पे होता है कि इसको सूखना बड़ा मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि प्रतिदिन यहाँ पे स्टूल पास होता है, स्टूल के अंदर आप जानते हैं बहुत सारी गंदगी होती है और आप समझ लीजिए कि अगर बाहर हमारे शरीर पे कहीं पे भी अगर कोई घाव होता है जिसकी हम डेली बेसिस पे पट्टी करते हैं तब जाकर वो सूखता है, साथ में अंदर से दवा खाते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है कि एक तो हमने इसके लिए कोई दवा नहीं खाई, दूसरी चीज़ ये कि ये जो फिशर है ये हमेशा मल के संपर्क में रहता है, डेली बेसिस पे गंदगी इस पर पड़ती है। तो आप खुद समझिए कि जहाँ पे डेली बेसिस पे गंदगी पड़ती है और पड़ना ही पड़ना, उसको आप रोक नहीं सकते हैं, तो वो अगर बिना दवा खाए कैसे सही हो जाएगा।
तो अगर हमने समय से दवा लेना शुरू कर दिया तब तो वो जल्दी से सही हो जाता है, अदरवाइज़ यही चीज़ धीरे धीरे गंदगी होते होते वहाँ पे अल्सर बनता है, घाव बनता है फिशर की जगह पे, और यही फिशर धीरे धीरे अंदर घाव अंदर की तरफ होते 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 एक दिन फिस्तुला का रूप ले लेता है और वहाँ से एक नली जैसी सुरंग जैसी एनस के पास में बाहर खुल जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं फिस्तुला। और जब उसमें बार बार गंदगी जाती रहती है तो वहाँ से पस फॉर्मेशन होकर के पहले तो सूजन जैसी महसूस होती है और सूजन के साथ धीरे धीरे करके वहाँ से पस फॉर्मेशन होकर के गंदगी बाहर आनी शुरू हो जाती है और वहाँ पे पस ब्लड आना कभी कभी शुरू हो जाता है। ये कंडीशन हो जाती है फिस्तुला की। तो दोस्तों इस तरह से बनता है फिस्तुला, ठीक है। अब ऐसी कंडीशन में हमको करना क्या चाहिए? जब भी ऐसी कंडीशन हो तो एक तो प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट करना चाहिए। प्रॉपर ट्रीटमेंट का मतलब है कि सबसे बेस्ट होता है होम्योपैथिक दवा, और दूसरी जो सबसे मैं मानता हूँ वो होती है आयुर्वेदिक, ठीक है। आयुर्वेदिक में आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका अगर आप सही तरीके से सेवन करते हैं तो शुरुआती दौर में ये सही हो सकता है अपने खान पान को चेंज करके। अच्छा, मैं इसको कैसे ठीक करता हूँ? मैं इसमें होम्योपैथिक दवा जो यूज़ करता हूँ वो तो करता ही हूँ। मैं आज बात करूँगा आपसे कि नेचुरली मैं क्या करता हूँ। देखिए, नेचुरल चिकित्सा बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। नेचुरल का मतलब होता है कि आप प्राकृतिक रूप से कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। मैं अक्सर बात करता हूँ कि अगर आपके शरीर में जितने भी टॉक्सिन्स हैं उनको रिमूव करना है तो आप अपने शरीर को अल्कलाइन करना शुरू कर दीजिए। आपके शरीर में जहाँ पे भी टॉक्सिसिटी इकट्ठी होती है, मतलब गंदगी इकट्ठी होती है, तो उसका जो नेचर होता है वो होता है एसिडिक। तो आपको एसिडिक को समाप्त करने के लिए उसका अपोजिट होता है अल्कलाइन, यानी क्षारीय भोजन, ठीक है। अम्लीय को समाप्त करने के लिए क्षारीय भोजन हमको लेना है, तो अपने भोजन में उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिए। आप ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में कोशिश करिए कि क्षारीय भोजन लीजिए, ठीक है। क्षारीय भोजन में क्या होता है कि वो सारी चीज़ें जो कि प्राकृतिक रूप से हमको उपलब्ध हैं, प्रकृति हमको दे रही है, प्रकृति के द्वारा हमको दिया गया है, तो वो हम जब ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में अपने शरीर में कंज्यूम करेंगे तो होगा क्या कि वो सारी चीज़ें हमारे शरीर में एक तो सारे पोषक तत्व मिलेंगे, सारे विटामिन्स, मिनरल्स जो भी हमको चाहिए वो सब कुछ मिलेगा वहाँ पे। दूसरी चीज़ कि वो जितने भी एसिडिक नेचर की चीज़ें अंदर पड़ी हुई है उसको वो ख़त्म करता चला जाएगा। अब जैसे मान लीजिए आपने जितने भी सलाद हैं, फ्रूट्स हैं, वो आपने खाना शुरू कर दिया, ठीक है। आपने जो नमक है उसको चेंज करके आप वहाँ पे सेंधा नमक या काला नमक का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो आपने जब इसकी मात्रा शरीर में बढ़ानी शुरू करी तो हुआ क्या कि जब ये शरीर के अंदर जाएगा, एक तो इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होगा, जैसे आप फ्रूट्स लेते हैं या आप सलाद खाते हैं कच्चे रूप में, तो इसके अंदर फाइबर बहुत ज़्यादा होता है, तो ये पेट को साफ़ रखने का काम करता है। जब ये जाएगा फाइबर तो खाना आसानी से पचेगा, उसके अंदर में सारी चीज़ें एब्जॉर्ब अच्छे से होंगी, ठीक है। जो भी गंदगी अगर लगी होगी, मल कभी-कभी क्या होता है कि आंतों में चिपका रहता है काफ़ी देर तक, ठीक है, हमको पता नहीं होता, तो वो मल भी उसके माध्यम से धीरे-धीरे साफ़ होना शुरू हो जाएगा।
और जब ये अवशोषित इसमें से होगा, इसमें से अवशोषित क्या होगा, जितने भी अल्कलाइन इसके अंदर नेचर है, अल्कलाइनिटी इसकी जो है क्षारीयता है, वह धीरे धीरे ब्लड के अंदर अवशोषित होनी शुरू हो जाएगी जब आप, आप डेली बेसिस पे इसका प्रयोग करना शुरू करेंगे तो। अब जब ये अवशोषित होनी शुरू हो जाएगी तो जो ब्लड का नेचर अगर आप चेक कराएंगे तो आप देखेंगे कि वो अल्कलाइन नेचर का नहीं होता है, वो होता है एसिडिक नेचर का, अम्लीय होता है ब्लड, ठीक है। तो अब अम्लीय अगर ब्लड है तो उसको क्षारीय करने के लिए ये तरीका सबसे बेस्ट होता है। तो जब आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो धीरे धीरे आपका ब्लड कैसा होता है, क्षारीय होता शुरू हो जाता है, क्योंकि उसमें एसिडिक चीज़ें कम होनी शुरू हो जाती हैं। अल्कलाइन, चूँकि आप अल्कलाइन ज़्यादा खा भी रहे हैं और उसके अंदर में है, तो कहते हैं ना पानी अगर गंदा है तो उसको साफ़ करना हो तो ऊपर से आप और ज़्यादा पानी डालेंगे तो क्या होगा कि वो पानी, अगर मान लीजिए कोई गंदा पानी है किसी चीज़ में, बाउल में है, आप डालेंगे तो धीरे धीरे पानी भर जाएगा, उसके बाद बाहर होना शुरू होगा, तो जितनी गंदगी है उस पानी के साथ में बाहर होनी शुरू हो जाएगी और धीरे धीरे आपका वो पानी साफ़ होना शुरू हो जाएगा। तो वही ब्लड के साथ में होता है कि जब पानी इसमें जाते हैं, पानी का मतलब अल्कलाइन फूड आप जिसमें ज़्यादा ज़्यादा डालते हैं, अल्कलाइन फूड इसमें डालते रहते हैं, तो धीरे धीरे आपका एसिडिक वाला जो नेचर है ब्लड का वो धीरे धीरे कम होते होते अल्कलाइन की तरफ होना शुरू हो जाता है। अब इसका फ़ायदा क्या होता है, देखिए एसिडिक नेचर में जितने भी बीमारियां होती हैं इसी में पनपती हैं। जितने भी बैक्टीरिया, वायरस, फंगस जो ग्रोथ होती है वो एसिडिक नेचर में ही होता है। अगर आपके ब्लड का माध्यम अल्कलाइन हो जाए तो आपकी जो ग्रोथ हो रही है बैक्टीरिया वायरस की वो होनी बंद हो जाएगी, और बैक्टीरिया वायरस की होनी ग्रोथ होनी बंद हो जाएगी तो आप देखेंगे कि कोई भी घाव कहीं पे भी हो वो जल्दी से सूखने लगेगा, क्योंकि इसमें एक्सेस ग्रोथ नहीं हो रही किसी भी बैक्टीरिया वायरस की। तो ये आपको सबसे बड़ा फ़ायदा मिलेगा। तो आप जब ज़्यादा मात्रा में इसको कंज्यूम करना शुरू करेंगे तो ये आपके ब्लड में जा कर के मिक्स होकर के आपके पूरे ब्लड को धीरे धीरे अल्कलाइन करना शुरू कर देगा। और ये ब्लड चूँकि आपके एनस के पास में भी जा रहा है तो वहाँ पे भी जितने भी बैक्टीरिया वायरस हैं वो भी नेचुरली सही होने शुरू हो जाएंगे। और साथ में आपने अगर होम्योपैथी की दवा ले रखी हुई है तो फिर सोने पे सुहागा है, वो और अच्छा काम करेगी। तो धीरे धीरे आपका ब्लड का नेचर अल्कलाइन होना शुरू हो जाएगा। जितने भी घाव शरीर में वही नहीं, अगर और भी कहीं पे हैं तो वो सारे घाव आपके ठीक होने शुरू हो जाएंगे। और आप देखेंगे कि जो काम आपका छः महीने, साल भर, दो साल लगने वाला था वो काफ़ी पहले ही हो सकता है छः महीने के अंदर में ही आपको या और उससे पहले ही ज़्यादातर चीज़ें आपकी सही होनी शुरू हो जाएंगी। तो दोस्तों ये फ़ायदा होता है जब भी हम अल्कलाइन फूड का सेवन करते हैं। तो इस तरीके को आप इस्तेमाल करके आप अपने शरीर को स्वस्थ रख सकते हैं, किसी भी बीमारी से दूर कर सकते हैं। इवन पाइल्स, फिशर, फिस्टुला या और जितने भी बीमारियां होती हैं उन सबसे अपने आप को मुक्त रख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो इसको अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करिए ताकि वो लोग इससे फ़ायदा ले सकें। क्योंकि ये जो जानकारी दोस्तों बड़े कम लोगों को होती है, या तो लोग समझ नहीं पाते हैं या समझ करके भी इसको इग्नोर करते हैं। तो इग्नोर मत करिएगा। ये अगर आपको आपको कोई बीमारी नहीं भी है तो भी भविष्य में बीमारी से बचने के लिए इसका इस्तेमाल आप करें, बहुत ही बढ़िया रहता है। तो धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज से आपको एक अच्छा स्वास्थ्य मिलना शुरू हो जाएगा। और अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और नोटिफिकेशन का बेल है उसको ज़रूर दबाइएगा ताकि इस तरह के और वीडियो आपके पास हमेशा सबसे पहले मिले। फिर मिलते हैं एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।